नेता जी कहते थे कभी भी स्वतंत्र भारत के सपने का विश्वास मत खोना दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो भारत को जगजोर सके आज हमारे सामने आज़ाद भारत के सपनों को पूरा करने के लक्ष है हमारे सामने आज़ादी के सौवे साल से पहले पेंटी फोर्टी सेवन के पहले नए भारत के निर्मान का लक्ष है और नेता जी को देश पर जो विश्वास था जो भाव नेता जी के दिल में उभरते थे और उनके भावों के कारण मैं कह सकता हूँ कि दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो भारत को इस लक्ष तक पहुँचने से रोक सके है हमारी सभलता है हमारी संकल्प सक्ति का सबूत है लेकिन ये याता अभी लंबी है हमें अभी कई शिखर और पार करने हैं इसके लिए जरूरी है हमें देश के इतिहास का हजारों सालों की यात्रा में इसे आकार देने वाले तब त्याग और बलिदानों का बोध रहे भाई और भेनों आजहादी के अमरत महोत्सव का संकल्प है कि भारत अपनी पहचान और प्रेणाओं को पुनर जिवित करेगा ये दुर्भाग्य रहा कि आजहादी के बाद देश की संस्कृति और संस्कारों के साथ ही अनेक महान व्यक्तित्वों के योगदान को मिटाने का काम किया गया स्वाधीनता संग्राम में लाखो लाग देश वाद्षों की तपस्या सामिल थी लेकिन उनके इतिहास को भी सिमित करने की कोशिश हुई लेकिन आज आजहादी के दसकों बाद देश उनकी गलतियों को डंके की चोट पर सुधार रहा है ठीक कर रहा है आप देखिए बाबा साहब आम्बेड कर से जुड़े पंचतिर्थों को देश उनकी गरीमा के अनुरुप विक्सित कर रहा है स्टेची अफ उनिटी आज पूरी दुनिया में सरदार वलब भाई पटेल के यज़गान की तिर्थ बन गई है भगवान बिर्सा मुंडा की जैन्ती को जनजातिय गवरो दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत भी हम सब ने कर दी है आदिवासी समाज के योगदान और इतिहास को सामने लाने के लिए अलग अलग राज्यों में आदिवासी मुजिंट बनाए जा रहे है और नेता जी सुभासी अंद्र बोश के जीवन से जुड़ी हर विरासत को भी देश पूरे गवरो से संजो रहा है नेता जी द्वारा अन्दमान में तिरंगा लहराने की पच्छतरवी वर्जगांट पर अन्दमान के एक दीप का नाम उनके नाम पर रखा गया है अभी दिसंबर में ही अन्दमान में एक विशेत संकल्पस मारक नेता जी सुभासी द्र बोश के लिए समर्पित की गई है